असलाम अलेकुम स्टुदेंट्स इस लेक्ट्टर नमबर इलावन अप्र मैप्स वर क्लास नाइन तो आज हमारी लास्ट एक्सरसाइज देए 3.4 पेज नमबर है 72 यूज लॉग टेबल तो फाइंड देए वैल्यू फाइंड करने लॉग और एंट लॉग दोनों इसमें 7.76 multiply by 13.6 4 इसको X के एक्वरल हम स्पोज कर लेते हैं एक्स इपुल टू 0.8176 multiply by 13.64 दोनों तरफ लॉग ले लेते हैं टेकिंग लॉग ओनों साइब लॉग एक्स इपुल टू लॉग ऑफ 0.8176 multiply by 13.64 अब देखें मल्टिप्लाई होने उनके लॉग एड़ हो X is equal to log 0.8176 plus log 13.64 इनके log इसका देखें करेक्टर स्टी कितना होगा वेकवर्ड मूव करेगा decimal minus 1 तो minus 1 point अब 81 को 7 में और 6 का difference log table में देखेंगे तो इसका answer आजाएगा log आजाएगा minus 1.9125 आपको बता है न माइनस इसके उपर इसलिए डालेगे negative और मेंटी सा जो है वो positive प्लस log 13.64 निकाला ये आएगा 1.1348 अब इसमें करते क्यों है log X is equal to इसका negative part अलादा कर दिया और minus 1 plus 0.9125 इसको भी सित्रा कर लेते हैं जाएगा यह है तो दोनों positive है लेकिन cancellation हो जाएगा plus 1 और plus 0.1348 प्लस 1 और minus 1 cancel out हो जाएगे इन दोनों को add किया decimal को log X is equal to 1.0473 एक्स find out करना है आपको पता log जब दूसरी साइपर शिप्ट करेंगे तो anti-log हो जाएगा X is equal to anti-log 1.0478 characteristic है 1 और mendissa है 0.0473 अब anti-log में देखना है anti-log table में 0.04 को 7 में column और 3 का difference जाएगा 1115 अब कर reference नमबर यहां पर होता है first digit पर यह characteristic 1 है तो यहां से one digit move कर जाएगा right side पर तो 11.15 is the answer next है number 4 x is equal to 2.709 का 5th root multiplied by 1.239 का 7th root तो इसको लिख सकते हैं x is equal to 2.709 raise to power 1 by 5 multiplied by 1.239 raise to power 1 by 7 taking log on both side log x is equal to log of 2.709 raise to power 1 by 5 multiplied by 1.239 raise to power 1 by 7 तो अब इनको log x is equal to multiply और इनके log add हो जाएगे log 2.709 raise to power 1 by 5 plus log 1.239 raise to power 1 by 7 power square पहले लिख लिख लिया log x is equal to 1 by 5 log 2.709 plus 1 by 7 log 1.239 log x is equal to 1 by 5 इसी तरह अब 2.709 का log निकाला तो यह आएगा 0.4328 plus 1 by 7 ऐसी आ जाएगा और 1.239 का log निकाला 0.1430 0.4328 को 5 से डिवाइड किया तो अंसर आजाएगा 0.0866 plus 0.1430 को 7 से डिवाइड किया तो अंसर आजाएगा plus 0.0204 इन दोनों को एड़ किया तो x आजाएगा 0.1069 तो x पाइंट करना है x is equal to antilog 0.1069 तो आपके पास आएगा 1279 तो आपके पास आएगा 1279 रेफरेंस नमबर आपका यहां पर फ़स्ट डिजेट पर तो 0 एक रेक्टरिस्टिक तो यहीं पर रह जाएगा x is equal to 1.279 तो आपके पास नेक्स है 6 पाइटा बाकी जो हैं वो नहीं है जो कुछ होंगे मैं होंबर मैं आपको देंगा यह x is equal to 0.7214 multiply by 20.37 dividing by 60.8 इसका cube root, cube root को 1 by 3 लिख सकते है x is equal to 0.7214 multiply by 20.37 dividing by 60.8 whole power 1 by 3 तो log ले ले लेते हैं दोनों तरफ के साथ log लगा देंगे तो फिर log x is equal to power को पहले लिख लेंगे 1 by 3 bracket में आएका log साथ इसको जो multiply हो रहें इनके log add हो जाएंगे और जो divide अब हो सकते हैं 1 by 3 into bracket आजाएका log 0.7214 plus log 20.37 minus log 60.8 1 by 3 अब देखें इसका characteristic backward move करेगा तो minus 1 point अब 72 को 1 में देखना है और 4 का difference log तेबर में यह आजाएगा 0.8581 में इसका positive है और characteristic इसका negative है plus अब 20.37 का log निकाला तो यह आजाएगा 1.3089 minus log 60.8 आजाएगा 1.7839 अब इसका negative और positive को separate कर दिया minus 1 plus 0.8581 plus जिसको भी positive है लेकिन अलाता कर देतें cancellation के लिए plus 1 plus 0.3089 और minus yes it is रहने देतें 1.7839 cancellation के बाद log x आजाएगा 1 by 3 into bracket में आएगा minus 0.6169 3 से divide करतेंगे तो log x आजाएगा minus 0.2056 अब देखें इसमें negative आजाएगा है तो हमें भी खेपड़ा मेंटी सा जो है वो always positive आना चाहिए तो 0 है decimal से पहले तो इसमें 0 से एक बड़ा नंबर माइनस भी करतेंगे add log x is equal to यह minus 1 और plus 1 minus 0.2056 तो 1 में इसको subject कर दिया तो log x आजाएगा minus 1 plus 0.7944 तो log x is equal to minus 1.7944 x is equal to anti-log आजाएगा minus 1.7944 characteristic minus 1 मेंटी सा है 0.7944 तो उस सिंप्लिफाई किया तो यह आजाएगा anti-log चेक किया तो x is equal to 6228 रेफरेंस नंबर यहां पर होता है यहां 6 और 2 के द्रम्यान है तो 6 से left side पर आजाएगा characteristic minus 1 है तो decimal उतरा जाएगा तो x is equal to 0.6228 is the answer अब तो question number 2 है what problem type है a gas is expanding gas expand हो रही है according to the log log है p v raised to power n is equal to c c find out करना when p हमारे पास given है 80 और v है 3.1 और m जो है वो 5 by 4 we have the formula c is equal to p v raised to power n values put कर दें c is equal to 80 into 3.1 raised to power 5 by 4 log ले लेते हैं दोनों side पर log x log sorry log c is equal to log 80 multiply by 3.1 raised to power 5 by 4 simplify करते हैं log c is equal to log 80 plus power x से पहले लेते हैं 5 by 4 log 3.1 log c is equal to इसका log निकाला 80 का log आएगा 1.9031 और plus 5 by 4 इसी तरह log 3.1 का आएगा 0.4914 अब log c is equal to 1.9031 और 0.4914 को 5 से multiply किया और 4 से divide किया तो answer आजाएगा 0.6142 तो log c अब इन दोनों को add करेंगे is equal to आएगा 2.5173 तो c find करना log उस्तरफ antilog हो जाएगा c is equal to antilog 2.5173 characteristic 2 है मैंटी से है 0.5173 एंटी लॉग चेक की है 0.51 को 7 में और 3 का difference है यह है और यह आएगा 3291 रेफरेंस नमबर है 3 और 2 के तरह में आने characteristic 2 है तो यहाँ से 2 डिजेक मूग कर जाएगा ट्री 29.1 लेक्टर हमारा complete हो गया question number 1 का homework देख लें थर्ड पार्ट आपने करने और question 5 करने अच्छा इसके लागा आपने review exercise बिटा देखें review exercise का question number 1 करने MCQs और इसका question number 2 यह आपके लिए homework में है तो अब आपका chapter जो है according to smart syllabus complete हो गया है ठीक है इनको आपने register में करना है बहुत अच्छी तरह करना है तो आजकर lecture complete हो तो thank you very much